Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Pakistan की मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे सुमित जैन साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं। वो है तो भारतीय मूल के, पर वो चाइना में रहते हैं। तो ये वीडियो काफी मजेदार होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
अस्सलाम वालेकुम नाज़िया जी, कैसी हैं आप?
वंदे मातरम, Bharat माता की जय, जय जगन्नाथ। बहुत अच्छी हूँ, वालेकुम अस्सलाम, बहुत अच्छी।
नाज़िया जी, क्या कहना चाहेंगी, कनाडा से पहले स्टार्ट करें क्योंकि आपके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने स्टेटमेंट दी है बड़ी और बड़ी ना इजी वे में वो स्टेटमेंट देते हैं, लेकिन बड़ी गहरी बात करते हैं। उन्होंने बोला है कि न्यूटन लॉ ऑफ पॉलिटिक्स। अब न्यूटन लॉ ऑफ पॉलिटिक्स, मैंने तो हालांकि बात सबको समझ आ गई कि वो क्या कह रहे हैं, एक्शन का रिएक्शन होगा, लेकिन जिस तरीके से वो हाजिर दिमागी से जवाब देते हैं, क्या कहना चाहेंगे? ये कनाडा का फिर से कोई कंफ्लिक्ट स्टार्ट हो गया?
नहीं शोएब, कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। कनाडा का प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो अपने ही कनाडा के पार्लियामेंट में खड़ा होकर के ये स्टेटमेंट देता है कि निज्जर को Bharat ने मारा है लेकिन उसके पास कोई प्रूफ नहीं है। Is this kind of joke और he is actually a prime minister और अ कार्टून कैरेक्टर? मुझे तो मतलब समझ में नहीं आ रहा है। मैं एक बात बता दूं कि ये जितने भी लोग खालिस्तान खालिस्तान का जिद पकड़ करके बैठे हैं, ये एक्चुअली में ड्रग्स, गांजा, नशे के सामान के लिए एक दूसरे को काटते मारते हैं। और जहां तक जियो पॉलिटिक्स पर और मेरा रिसर्च है, ये खालिस्तान खालिस्तान का जो ये लोग नात पढ़ते रहते हैं, ये हुंडी और मनी कलेक्शन के लिए भी एक दूसरे को मारते काटते हैं और एक दूसरे को आ, मतलब आ, हत्या भी कर देते हैं। अब जैसे बाबा सिद्दीकी पे हमने बात किया था तो पुलिस के रिपोर्ट के हिसाब से बात आ गई ना कि भाई अरबों खरबों रुपए की एक मल्टी कॉम्प्लेक्स का एक कंस्ट्रक्शन होने वाला था, उसी को लेकर के उसका मर्डर हो गया।
हम्म।
तो ठीक वैसे ही जैसे मुसलमान इमाम बनने के लिए, All India Muslim Personal Law Board का हेड बनने के लिए एक दूसरे को जूते चप्पल से मारते हैं, लाठी से मारते हैं, लात से मारते हैं Bharat में, उसी तरीके से खालिस्तानी जो होते हैं वो नशे के व्यापार के लिए और हुंडी और तोलाबाजी के पैसे के लिए, ब्लैक मनी के लिए एक दूसरे को मारते काटते हैं। अब निज्जर हो, पन्नू हो, जगमीत हो, इनमें से किसी का भी जो पासपोर्ट है और सिटीजन जो है वो Bharat का नहीं है। अब जैसे निज्जर है, उसके पास पासपोर्ट कहाँ का है? कनाडा का है। उसके बाद पन्नू है, उसके पास पासपोर्ट कहाँ का है, वो सिटीजन कहाँ का है? अमेरिका का है। अब जगमीत है, उसके पास पासपोर्ट कहाँ का है, वो सलाहकार किसका है? जस्टिन ट्रूडो का है और कनाडा का रेसिडेंट है, वो कनाडा का पासपोर्ट है उसके पास। तो जब इनमें से कोई भी कनाडा Bharat का सिटीजन है ही नहीं, तो भैया तुम Bharat में खालिस्तान बनाने का जिद तुम कनाडा के सिटीजन होकर के कैसे कर सकते हो? अब मैं यहाँ Bharat में बैठी हुई हूं, अब मैं कहूंगी कि मैं Pakistan में एक एक राम भक्त का सितान बनाऊंगी, राम भक्तों का एक पूरा गांव बनाऊंगी, तो तुम भी कहोगे ना कि आप रहती Bharat में हैं और यहाँ पर आप इस इस्लामाबाद में और कराची में कह रही हैं कि आप यहाँ पर हिंदुओं का एक पूरा गांव सजाइएगा, ऐसा कैसे हो सकता है? तो भाई ये लोग कनाडा में ही खालिस्तान बना ले। अब बात आती है कि जस्टिन ट्रूडो ने अपने एकदम साफ लफ्जों में कल पार्लियामेंट में बैठ करके खड़े होकर के अपना स्टेटमेंट दिया कि जो इंटेलिजेंस और फाइव आई ने उसको इंफॉर्मेशन दिया था कि निज्जर की मौत के पीछे Bharat का हाथ है, लेकिन वो सिर्फ इंफॉर्मेशन था।
ठीक है।
अब मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के डॉक्टर एस Jaishankar ने जब उनसे कहा कि भाई एकदम वन टू वन बात होगी और कैमरा के सामने होगी और दुनिया के सामने होगी, अब क्या हुआ है कि अब जस्टिन ट्रूडो ने कल अपने अपने कनाडा के पार्लियामेंट में खड़े होकर के कह दिया हमारे पास तो कोई प्रूफ ही नहीं है, हमें तो हमारे कनाडा के इंटेलिजेंस ने सिर्फ इंफॉर्मेशन दिया था और फाइव आई ने सिर्फ इंफॉर्मेशन दिया था, और उसी इंफॉर्मेशन पे ये आदमी जो पजामा छाप है, जो बिन पहने का लोटा है जस्टिन ट्रूडो, ये खड़ा हो गया किससे लड़ने के लिए? Bharat से, इतनी बड़ी इकोनॉमी वाले देश से जिसकी जीडीपी इतनी हाई है, जो पूरे दुनिया में अभी सर्वप्रिय माना जा रहा है। अब क्या हुआ है कि कनाडा के जो सिटीजन्स हैं, जो कनाडा के वोटर्स हैं, जो कनाडा के नागरिक हैं, वो अपने प्राइम मिनिस्टर से कह रहे हैं कि भैया तुमने तो झूठ में हमारा नुकसान कर दिया है और Bharat के साथ इस वक्त ये जो इख्तिलाफ तुमने निज्जर के चक्कर में किया है, इससे तो हमारा प्रॉब्लम हो रहा है, इससे तो हमें हमें तकलीफ हो रही है, हम तो तुमको सरकार से गिरा देंगे। उसके बाद फिर जो अपोजिशन पार्टी है, इवन ट्रूडो की पार्टी के जो लोग हैं, वो कह रहे हैं कि भाई तुम तो रिजाइन कर दो। इससे पहले भी हमारी बात हुई थी शोएब इस बारे में कि उसी की उन्हीं की पार्टी के लोग कह रहे हैं कि भाई तुम तो रिजाइन करो।
जी।
अब इनकी औकात है नहीं, इनके पास कोई प्रूफ है नहीं, इन्होंने तो बस ये बस उठे और इन्होंने Bharat पर एक एलिगेशन लगा दिया। अब डॉक्टर एस Jaishankar भी जेम्स बॉन्ड, उन्होंने भी कह दिया भाई प्रूफ के साथ बात करो। अब अभी कोई अगर कह दे कि नाजिया ने ब्लास्फेमी की है तो कोर्ट तो कहेगा ना कि प्रूफ दो, भाई प्रूफ दो।
हाँ बिल्कुल।
अब कोई कह दे कि नाजिया ने इस्लाम के विरोध में कुछ बात किया है तो भाई आप भीड़ लगा करके नाजिया को गालियां दे सकते हो, लेकिन जब कोर्ट में वो मैटर जाएगा तो आप तो प्रूफ नहीं कर पाओगे क्योंकि नाजिया ने तो ये किया नहीं है। अब जैसे ही डॉक्टर एस Jaishankar ने ट्रूडो को कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस करो और पूरी दुनिया के सामने दिखाओ कि Bharat ने निज्जर को मारा है, अब वो भाई पूरा छटपट हो चुका है बिन पहनने का लोटा जस्टिन ट्रूडो, और कह दिया कल खड़े होकर के कि हमारे पास कोई भी प्रूफ नहीं है। इवन उसने अपने स्टेटमेंट में यह भी किया, कहा है कल कि Bharat मुझे कोऑपरेट करे उसके आरोपी को ढूँढने के लिए लीजिए भैया Bharat का ही कॉपरेट चाहिए, अब Bharat का ही मदद चाहिए निज्जर के आरोपी को ढूँढने के लिए।
एक, एक साइड पे मतलब अ, कहा यह जा रहा है, मतलब इल्जाम भी ये लगाया जा रहा है कि Bharat ने किया, और दूसरी साइड पे ये कहा रहा है Bharat ही हेल्प करे इसे ढूँढने के लिए, मामले को साफ करने के लिए।
ढूँढने के लिए।
ठीक है। अच्छा, इधर एक चीज मैं जो कनाडा से आई I know के बहुत से लोग देखते हैं कनाडा से हमें, खास तौर पे हमारी सिख बरादरी बहुत से लोग देखते हैं, हमारे पंजाबी भाई हमें बहुत देखते हैं, हिंदू भाई बहुत देखते हैं, मुसलमान भी जो वहाँ पे मौजूद है देखते हैं। काइंडली अपनी अपनी ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखें, मैंने हमेशा ये कोशिश की है जो टॉपिक हो उसके ऊपर जो थोड़ा सोशल मीडिया पे चल रहा है, जो आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं उनको पढ़ा जाए, उसके बाद एक ओपिनियन अपनी दी जाए या क्वेश्चन रेज किया जाए। मेरा ये काम है, सामने वाले ने अपनी ओपिनियन देनी है।
देखिए शोएब, मैं मैं इसमें एक लाइन और बोलना चाहूँगी।
जी
वो सिख जो गुरु गोविंद सिंह जी को मानते हैं, वो सिख जो दस्तार पहनते हैं, वो सिख जो कड़ा पहनते हैं, वो सिख जो गुरुद्वारा जाते हैं, वो सिख जो हमारे एक्वेंटेंस में हैं, हमारे दोस्तों में है, मेरी सिख, सिख कर्नल से, मेजर से बहुत दोस्ती है।
जी जी
तुम मेरे Instagram पे जाओगे तुम देखोगे कि मैं उनकी शादियों में जाती हूँ, उनके यहाँ के सेरेमनीज में जाती हूँ, और गुरुद्वारा में सब कुछ होता है उनके यहाँ।
जी।
ये लोग खुद खालिस्तानी से बहुत नफरत करते हैं, बहुत चिढ़ते हैं। आप दिल्ली में हमेशा देखना कोई एक पंजाबी बोर्ड लेकर खड़ा रहता है कि भाई हम पंज, हम भारतीय नागरिक हैं, हमें खालिस्तान से कोई लेना देना नहीं। हालिया में एक, एक फोटो वायरल हुआ था, एक, एक पंजाबी अमेरिका में खड़ा हुआ था एक बोर्ड लेकर के, हमारा खालिस्तानियों से कोई लेना देना नहीं, हम तो दिल से पूरे के पूरे भारतीय है। तो जो सच में एक्चुअली में सिख हैं, दस्तार वाले, वो इन खालिस्तानियों से नफरत करते हैं, नफरत।
ठीक है। अच्छा, कमेंट बॉक्स में काइंडली जरूर बताइएगा, खासतौर पे India से, जो खासतौर पे India साइड पंजाब है वहाँ से जो लोग हमें देख रहे हैं, अपनी ओपिनियन बताइएगा। उससे फायदा ये होता है कि हमें भी क्लैरिटी आती है और नेक्स्ट टाइम जो भी हम प्रोग्राम करेंगे इस हवाले से, ताकि हम अपनी ओपिनियन बिल्कुल क्लियर होके शेयर कर सकें। नाजिया जी, एससीओ के ऊपर आते हैं और आपने जैसे बोला खालिस्तान और ये चीजें, इसमें एससीओ में भी ये चीजें डिस्कस हुई हैं। खालिस्तान डिस्कस नहीं हुआ लेकिन ये चीजें डिस्कस हुई हैं। India के फॉरेन मिनिस्टर ने बोला है कि जब तक टेररिज्म, जब तक इसके अलावा जो यहाँ पे आपस में एक दूसरे की हम बाउंड्रीज की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, एक दूसरे में जो यहाँ पे एक्सट्रीमिज्म है उसे कम नहीं करेंगे, जब तक सेपरेशन मतलब ये जो मूवमेंट्स हैं इसको खत्म नहीं किया जाएगा या इन्हें जो सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो नहीं खत्म होंगे, ट्रेड नहीं हो सकती। ये ओपनली इन्होंने बात की है। तो क्या समझती हैं आप एससीओ में जो डॉक्टर एस Jaishankar ने स्टेटमेंट दी है बिल्कुल खुल्लम खुल्ला कि टेररिज्म खत्म नहीं होगा, इसके अलावा एक्सट्रीमिज्म खत्म नहीं होगा, ये सेपरेशन मूवमेंट ये वो जो भी चीजें हैं ये खत्म नहीं होंगी, ट्रेड पॉसिबल नहीं है।
शोएब, हमारे Bharat के James Bond doctor S Jaishankar, ministry of external affair के मंत्री, कैबिनेट मंत्री और आदरणीय प्रधानमंत्री के सबसे नजदीकी, सबसे प्रिय मंत्री, Pakistan में जो गदर उन्होंने मचाया है, पाकिस्तानियों के लिए कहर नाजिल हो गया है।
नहीं नाज़िया जी एक मिनट, मैं यहाँ पे अब वो उसका आप इस क्वेश्चन का आंसर बेशक लास्ट में करिएगा, लेकिन आपको ये आपको ये आंसर करना पड़ेगा कि देखिए वही एस जयशंकर शुक्रिया भी अदा करके गए हैं Pakistan की मेहमान नवाजी का, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा।
बातों को अब ये, ये, ये तो हमारी सभ्यता है, यही तो Bharat की सभ्यता है, यही तो Bharat का सिविलाइजेशन है, यही तो श्रीमद् भगवत गीता के श्लोक पढ़ने वालों का करिश्मा है, यही तो है।
<laughs> ठीक है।
अब आती है बात कि डॉक्टर एस जयशंकर ने Pakistan में घुस करके कहा था ना, घुस के मारेंगे, तो Pakistan में एंटर करके उन्होंने Pakistan के वजीर आजम को आईना दिखाया और साफ लफ्जों में कहा, आतंकवाद, अलगाववाद, कट्टरवाद नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। 15 अक्टूबर की, की एससीओ की मीटिंग में आपके Pakistan के इस्लामाबाद में बेशक बहुत बड़े-बड़े पॉलिटिशियन आए हुए थे, चाइना से, रशिया से, बहुत बड़े-बड़े डिप्लोमेट आए हुए थे, लेकिन इस पूरी दुनिया के कान और इस पूरी दुनिया की आंखें जो अटकी हुई थी और पूरे दुनिया के मीडिया के कैमरा के लेंस अगर अटके थे तो डॉक्टर एस जयशंकर के स्टेटमेंट पर ही अटके हुए थे। क्या ये बात मैं गलत बोल रही हूँ शोएब?
नहीं, इसमें कोई शक नहीं। और खास तौर पे हम जो पाकिस्तानी आपस में बैठ के डिस्कशन कर रहे थे ऑफ द कैमरा, मतलब मैं अपने दोस्तों के साथ, अपने कुलीग्स, अपने सीनियर्स के साथ, तो यही बात कर रहे थे कि दबंग एंट्री थी, मतलब उतरे हैं, ग्लासेस ऐसे चेंज किए, ऐसे जैसे कोई मूवी की रिकॉर्डिंग चल रही है, कुछ ऐसा सीन था। फिर सुबह मैंने देखा अपने कॉन्सुलेट में, अपने जो वहाँ एम्बेसी है Pakistan में, India, वहां पे वॉक कर रहे हैं, मतलब उन्होंने सोच के आई थिंक आए थे कि ऐसा ऐसे प्रोटोकॉल होगा ये।
कंप्लीट, let me complete. पंद्रह नहीं, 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 ये करिश्मेटिक जो एंट्री है ना, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री की कहीं पर भी एंट्री देखिए करिश्मेटिक होती है। अब हमारे, आप हमारे भारतीय जनता पार्टी के गृह मंत्री अमित शाह जी की एंट्री देखिए करिश्मेटिक होती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
एक ऑरा होता है, एक, एक गदर होता है, लगता है कि कोई नेता आया है भाई, कोई, कोई मिनिस्टर आया है। 15 अक्टूबर की एससीओ की समिट की मीटिंग में Pakistan को यह समझ में आ गया कि डॉक्टर एस जयशंकर जो बोलेंगे खुलकर बोलेंगे और करिश्मेटिक बोलेंगे और पूरी दुनिया को ब्रेकिंग न्यूज दे देंगे वो। हालांकि 16 अक्टूबर की जब एससीओ की समिति की मीटिंग में डॉक्टर एस जयशंकर ने अपना लाइव स्टेटमेंट शाम के 4 बजे दिया, तो उसको पहले आप लोगों ने म्यूट कर किया, आपकी आपके मीडिया वालों ने म्यूट किया और फिर बाद में उसको ब्लैकआउट भी कर दिया। तो वो कहते हैं ना, नेचर और सिग्नेचर कभी चेंज नहीं होता है, तो Pakistan का भी नेचर और सिग्नेचर।
दोस्तों, आशा करता हूं कि सोहेब चौधरी और नाज़िया इलाही खान जी का पूरा डिस्कशन और ये डिबेट आपको काफी पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। खासकर नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी अच्छा लगा होगा। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है, इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.